हाय फ्रेंड्स, मैं आपके लिए लेके आया हूं एक बहुत बड़ा खुशखबरी। यस फ्रेंड्स, द खुशखबरी इज कि एक बहुत बड़ा notification जस्ट आज आउट हुआ है, जहां पे सैलरी ऑफर किया गया है मोर देन 25 लाख पर एनम। एंड अगर हम जॉब के स्टेटस की बात करें तो स्टेटस में RBI SEBI लेवल का जॉब है ये। And when you compare it with RBI and SEBI, I would say it's less competition. मुझे पता है कि आपको ये थोड़ा सा साउंड सही नहीं कर रहा है, बट आप मेरे साथ इस वीडियो में बने रहो, मैं आपको प्रूव कर दूंगा कि क्यों लेस कंपटीशन है। Then it's a best opportunity for one who is preparing for SEBI and RBI, क्योंकि मुझे पता है दोस्तों आपके मन में बहुत सारे सवाल हैं कि SEBI का notification कब आएगा, मैं तैयारी करूं नहीं करूं। तो फ्रेंड्स मैं आपको ये बता दूं, this notification is for you. अगर आप SEBI की तैयारी कर रहे हो तो ये notification आपको अच्छे से देखना चाहिए, ये एग्जाम फॉर्म भी भरना चाहिए एंड आप क्लियर भी कर लोगे। कैसे, बढ़ते हैं आगे, समझते हैं इस वीडियो में। So friends, very good afternoon and welcome to ixamBee. So सबसे पहले हम देखेंगे इंपॉर्टेंट डेट्स। जो notification बाहर आया है IFSCA, yes it is also a regulator. हाँ, ये बात अलग है कि ये जो रेगुलेटर है इनका जो दायरा है ये बहुत छोटा है। If you compare the you know periphery, तो आप देखोगे RBI पूरे देश में RBI के रेगुलेशन लगता है, SEBI पूरे देश के हर एक कोने में जहां पे भी लोग कैपिटल मार्केट को लेके कुछ कर रहे हैं वो उनको सब मतलब उनको सब लोगों को SEBI के निर्देश को पालन करना होगा। लेकिन IFSCA is only limited to GIFT City Gujarat, कोई बात नहीं, but still it's a regulator. ये भी नया रेगुलेटर है when you compare it with SEBI and RBI। इसका दायरा धीरे धीरे बढ़ेगा when more financial centre would come up, right. तो आप वो मत सोचो, आप notification का सोचो, आप सैलरी देखो, आप बाकी सारे फैक्टर्स को देखो एंड आप जल्दी से अप्लाई कर दो। तो देखो जो इंपॉर्टेंट डेट्स है वो शुरू हो चुका है, you can already apply. 11 तारीख से लेके 3 मार्च तक ये चलेगा, ठीक है। जो फर्स्ट फेज है, फेज वन, फेज वन की बात करूं तो ये मार्च अप्रैल 2023 में होगा। So friends yes, time is very much less, लेकिन आप तो SEBI की तैयारी ऑलरेडी कर रहे हो, आप तो RBI की तैयारी ऑलरेडी कर रहे हो, तो किस बात की टेंशन। देखते हैं आगे सिलेबस भी, लेकिन अभी तो डेट पे बात करते हैं। देखो फेज टू एग्जाम कब होगा, अप्रैल मई 2023। फेज थ्री तो वो तो बाद में ही समझ में आएगा। सो, बहुत ज्यादा गैप नहीं रहेगा between phase one and phase two, जो यहाँ पे क्लियर एविडेंट है। सो, बढ़ते हैं आप आगे और हम समझते हैं who can apply and total number of vacancy. तो देखो टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी करें तो हाँ ये थोड़ा सा कम है, 20 है वैकेंसी, लेकिन मैंने लेस कंपटीशन बताया। लेस कंपटीशन मैं इसलिए बताया क्योंकि यहां पे एनी ग्रेजुएट नहीं लिखा हुआ है। अगर एनी ग्रेजुएट लिखा होता तो बहुत सारे लोग एलिजिबल हो जाते। यहां पे सिर्फ उन लोग एलिजिबल है जिनके पास मास्टर डिग्री है इन स्टैटिक्स, इकोनॉमिक्स, कॉमर्स और बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन और इकोनॉमेट्रिक्स। पहला और पे लिखा हुआ है अगर आपके पास बैचलर डिग्री है इन इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, मतलब बीटेक इन आईटी या computer science, master degree in computer application information technology. तो अगर आपके पास एमसीए भी है या एमसीए आईटी है तो भी आप अप्लाई कर सकते हो। या अगर आपके पास चार्टर्ड अकाउंटेंसी, सीएफए, सीएस, आईसीडब्ल्यूए का डिग्री इन कॉमर्स, मतलब बीकॉम के साथ ये सारे कुछ हैं तो भी आप अप्लाई कर सकते हो। या आपके पास अगर लॉ में डिग्री है, मतलब बैचलर्स, तो भी आप अप्लाई कर सकते हो। तो इसीलिए मैंने बताया लेस कंपटीशन, राइट। मुझे पता है कि आप लोग, बहुत लोग एग्री नहीं करोगे बिकॉज आपको ये समझ में आएगा number of post is less. देखो अगर आप कंपेयर इसको आरबीआई एंड SEBI के notification के करो और आप वो एनी ग्रेजुएट के साथ इसमें एक रेशियो प्रोपोर्शन लगा के आप सोचो, then you will find the competition is literally very much less here. अब क्योंकि तैयारी आप कर रहे हो SEBI का ऑलरेडी से, आरबीआई का बहुत दिन से आप कर रहे हो, तो आपके लिए एग्जाम इजी हो जाएगा, राइट। बढ़ते हैं आगे, अब एज लिमिट को देखते हैं। तो देखो एज लिमिट वही है नॉर्मल जैसा बैंकिंग में रहता है, thirty is the maximum you can apply. जो कट ऑफ डेट है वो फरवरी का एक तारीख है, ठीक है। तो ये कट ऑफ डेट से पहले बर्थडे अगर आपका आता है और आप तीस साल उसमें नहीं हुए हो तो यू कैन अप्लाई. अब हम बढ़ेंगे आगे और देखेंगे exam pattern, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो exam pattern ये फेस वन का है, राइट। आप ये पेपर वन पेपर टू में कंफ्यूज नहीं होना क्योंकि ये फेस वन का ही पार्ट है। इसमें पेपर वन की अगर बात करो, देखो जनरल अवेयरनेस है जिसमें 25 क्वेश्चन आएंगे एक मार्क का। यहां पे उन्होंने ब्रैकेट में लिख दिया है फाइनेंशियल सेक्टर। तो अब आप सोचो, आप जब SEBI एंड आरबीआई की तैयारी करते हो तो आप नहीं पढ़ते हो financial sector? Obviously yes, you study it, right. आप SEBI के नोटिफिकेशंस को पढ़ते हो, मतलब सर्कुलर्स को पढ़ते हो, आप आरबीआई के सर्कुलर्स को पढ़ते हो, वही तो है फाइनेंशियल सेक्टर का जनरल अवेयरनेस। आपको इसमें सवाल कैसा रहेगा? सीबीडीसी रिलेटेड सवाल रहेगा, ठीक है। इसमें जो बैन किया है वो रिलेटेड सवाल रहेगा। क्लियरिंग हाउस में जो अभी रिसेंट SEBI ने चेंज किया था दो तीन महीने पहले, वो सारा चीज पूछेगा। क्रेडिट रेटिंग एजेंसी जो SEBI बैन किया था उसके बाद SEBI जो फिर से सर्कुलर लेके आया वो सारा सवाल करेगा। आप मुझे बताइए, क्या आपको ये पता नहीं है? I know you know it, and how do you know it? Through Bpedia, through our different videos, you know it. तो आपका देखो ये सेक्शन ऑलरेडी सॉर्टेड है। किसके लिए बोल रहा हूं? जिन लोग आरबीआई SEBI की तैयारी ऑलरेडी कर रहे हैं। अब हम आते हैं इंग्लिश लैंग्वेज पे, ठीक है।
देखो ये होता है common paper, English, quants and test of reasoning. ये कौन नहीं करता, ये तो हर कोई करते हैं, राइट। तो इसके बारे में मैं ज्यादा बात नहीं करूंगा बिकॉज ये तो आप हर एग्जाम के लिए कर ही रहे हो। सो लेट मी नॉट, मतलब यहां पे मैं ज्यादा बात नहीं करूंगा। तो आपको यहाँ पे 25 25 25 25 क्वेश्चन का आ, मतलब 4 टाइम्स 25 इज 100, 100 मार्क का रहेगा। आपको एक घंटा मिलेगा पूरे सवाल को जवाब देने का, और जो कट ऑफ है 30%। देखो सेक्शनल कट ऑफ नहीं है, मतलब आपको अलग से जनरल अवेयरनेस इंग्लिश लैंग्वेज में स्कोर नहीं करना है। ये चारों सब्जेक्ट्स में आपको, मतलब ये 100 में से बेसिकली आपको 30 नंबर तो मिनिमम लाने ही हैं। अब ये 30 के ऊपर में जो कट ऑफ जाएगा वो आपको क्लियर करना है। ये पहला कंडीशन। दूसरा कंडीशन पेपर 2 का है। तो पेपर 2 में क्या सवाल पूछेगा, देखो multiple choice question on general knowledge, current events of national and international importance. तो सिंपल सी बात क्या है, वही नॉर्मल जो करंट अफेयर है वो हो गया। अब इकोनॉमिक एंड सोशल डेवलपमेंट, हाँ यहां पे हम बात करते हैं sustainable development, poverty, inclusion, demography. तो ये सारा चीज तो करंट अफेयर में ही आ गया। सस्टेनेबल डेवलपमेंट, क्या आप सस्टेनेबल डेवलपमेंट के बारे में करंट अफेयर में नहीं पढ़ते हो? पढ़ते हो, लेकिन आपको थोड़ा सा स्टैटिक पार्ट भी समझना होगा। कैसे, क्योटो प्रोटोकॉल क्या है, पेरिस एग्रीमेंट क्या था, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल कैसे इवॉल्व हुआ मिलेनियम डेवलपमेंट गोल से, ये सारा चीज। पोवर्टी, पोवर्टी का कुछ दिन पहले जो आ, ये आया था आपका जो वर्ल्ड बैंक का एक रिपोर्ट आया था, राइट, या ऑक्सफॉम रिपोर्ट आया था, let me talk very latest, Oxfam report आया था पोवर्टी का, वो आपने नहीं पढ़ा? यस आपने पढ़ा है through BPD, through different videos. तो वही तो चीज है, बस इसमें आपको थोड़ा सा बेसिक चीज और समझना है कि टाइप्स ऑफ पॉवर्टी क्या है, पॉवर्टी रिलेटेड जो अलग अलग कमिटीज है वो क्या है, सिंपल हो गया। वैसे ही आपको कॉमर्स एंड अकाउंटेंसी का बेसिक्स, मैनेजमेंट, फाइनेंस, कॉस्टिंग, ये सारा चीज आपको पढ़ना है। Indian economy, global economy, 5 year plan, central government initiative, schemes. तो बेसिकली फेस पे या पेपर 2 जो है, it's a mixture of ESI and finance, right, it's a mixture of ESI and finance. अब यहां पे मैं फाइनेंस के साथ थोड़ा सा और ऐड करूंगा जो आरबीआई में नहीं है। फॉर एग्जांपल कॉमर्स अकाउंटेंसी, ये आरबीआई में नहीं है, लेकिन ये तो SEBI में है। तो इसीलिए मैं बता रहा हूं कि अगर आप SEBI की तैयारी कर रहे हो तो ये आपके लिए है, राइट। और अगर मैं अभी SEBI स्पेसिफिक बात करूं तो वहां पे ईएसआई बहुत ज्यादा नहीं है, बट बाकी ऐसा भी नहीं है कि आपको ये पता ही नहीं, राइट। तो if you follow the balance approach you can clear this examination. And ये यू मैं किसको बोल रहा हूं, जो आरबीआई SEBI की तैयारी कर रहे हैं। तो पेपर 2 में भी आप देखो 100 मार्क का होगा, जिसमें 60 मिनट आपको दिया जाएगा, 40 कट ऑफ रहेगा, ठीक है। अब यहां पे ओवरऑल जो एग्रीगेट कट ऑफ है वो 40, मतलब 200 में से आपको मिनिमम स्कोर कितना करना है, 80 तो करना ही है। अब 80 से ऊपर जो कट ऑफ जाएगा वो आपको अचीव करना होगा, right. So I will also not say कि it is on the easier side, right, it is moderate, मतलब आप बैलेंस अप्रोच लेके चलोगे तो it's an easy thing for you. बढ़ते हैं आगे, अब हम फेज टू को समझते हैं। देखो फेज टू में वही है, इंग्लिश का पेपर वन होगा जहां पे एसे लेटर एंड कॉम्प्रिहेंशन आएगा, और पेपर टू की बात करें तो IFSCA रिलेटेड जो भी एक्ट्स है, बहुत सारे न्यूज रिसेंटली IFSCA, RBI, SEBI के साथ अलग-अलग एमओयू किया है। क्या आपको उन एमओयू के बारे में पता है? यस, आपको पता है through current affairs, through our videos, through the BPedia and etcetera. Union budget and economic survey तो हमने एक्सटेंसिव तरीके से कवर किया है, उसके वीडियोस भी हैं, उसके समरीज भी हैं, आप देख लो। बाकी देखो general banking, capital market, insurance, pension, bullion, GIFT City, ये सारा चीज इज इजीली डूएबल, बहुत करंट अफेयर इसके रिलेटेड नहीं है। एंड इसका जो स्टैटिक पार्ट है वो भी डूएबल है। मतलब आपको अगर जनरल इकोनॉमी समझ में आता है तो आपको पेंशन फंड कैसे काम करता है वो भी समझ में आता है, आपको इंश्योरेंस कैसे काम करता है वो भी समझ में आता है, राइट। तो it's an again balanced approach and it's easy to clear. तो वैसे ही इसका भी जो ओवरऑल, आ, ये रहेगा 40% रहेगा, लेकिन यहाँ पे आप वेटेज देखो, 100 मार्क में से 1/3 का वेटेज मिला है, मतलब 33 मार्क्स का, 33.33। अगर ये 100 मार्क्स का वेटेज देखोगे तो 66.33। ओवरऑल आप दोनों को ऐड करो तो समझ जाओगे कि क्या है, right. So this is how the thing is कि आपको यहाँ पे वेटेज को भी देखना है, मतलब आपको यहाँ पे फोकस ज्यादा करना है, बट ऐसा नहीं है कि 30% को आपको छोड़ देना है। वेटेज तो 1/3 है तो इसको अच्छे से आपको करना ही है। इसके बाद का फेस रहेगा इंटरव्यू। अब सबसे बड़ा मोटिवेशनल फैक्टर है सैलरी। आपको मैं यहाँ पे ज्यादा कुछ नहीं दिखाऊंगा, एक सिंपल सा बात देखो, the salary in hand is somewhere around, in hand मतलब जो ग्रॉस सैलरी होता है वो कुछ 1,43,000 rupees per month. It's more than RBI and SEBI. इसके बाद जो अलग रेगुलेटरी बेनिफिट्स है वो तो है ही, मतलब जो आरबीआई में मिलता है वो सारा चीज आरबीआई SEBI में मिलता है वो सारा चीज यहाँ पे कम ज्यादा करके सब मिलेगा, right. So this is the biggest thing. Posting की बात करो, देखो एनीवेयर इन इंडिया और अब्रॉड। अब्रॉड में क्यों? क्योंकि देखो IFSCA के अंदर में कौन काम कर रहा है, सब इंटरनेशनल फाइनेंशियल सेंटर है वो। इसका मतलब कल के दिन में IFSCA का अगर कोई ऑफिस लंदन में होगा तो आपको कोऑर्डिनेट करने के लिए वहां भी पोस्टिंग मिल सकता है। सो Abroad Posting का अपॉर्चुनिटी बहुत बड़ा है यहाँ पे, मतलब I would say it's, it's more than you know RBI and SEBI.
हाँ, RBI को at any day it's you know it's superior to anyone, but यहाँ पे opportunity तो ज़्यादा दिख रहा है because IFSCA is growing, मतलब ये नया रेगुलेटर ये अपना दायरा धीरे धीरे बढ़ेगा, right. So with this we are done with this lecture. अब मैं आपको एक चीज़ बताऊं कि आपको जिस भी प्रकार का हेल्प चाहिए, the one thing that you can do is call in our number जो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Else you can also fill up the Google form that is there in the description. मैं तो बताऊं आप गूगल फॉर्म भर दो ताकि we are able to help you out through you know through a guided study plan. ठीक है, हम स्टडी प्लान बहुत जल्दी लेके आएंगे कि कैसे आप इसकी तैयारी कर सकते हो, बट गूगल फॉर्म के थ्रू will know you know कि क्या आपके और सारे परेशानी है, so that we can address them together, right. So with this let's meet in some other lecture, but again let me remind you, जो मैंने बजट की बात की थी, आप ये दोनों वीडियोस को देखना ना भूलो, इनके समरी को डाउनलोड करना ना भूलो, बिकॉज अगेन देखो इनका इंपॉर्टेंस हर एग्जाम में बहुत एविडेंट है। So friends, thank you and all the best, and unfold your potential with ixamBee, and always remember ixamBee helps you prepare 50% faster.